हेलो दोस्तों, Upsc gyandayini के इस बेस्ट प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत और अभिनंदन है। आज हम लोग आप सभी के सामने UPSSSC PET संबंधित बात करेंगे गुप्त वंश की, और उसमें आपके जैसे टॉपिक में या सिलेबस में दिया गया है सीधा सीधा कि आपको यहाँ से सिर्फ और सिर्फ समुद्रगुप्त के बारे में जानना है और चंद्रगुप्त द्वितीय के बारे में। ये बात उन्होंने खुद स्पष्ट कर दी है। तो I hope कि इन स्पष्ट बातों को आप अप्लाई करेंगे, बिना अप्लाई करे आप सफलता नहीं पा सकते। तो आइए देखते हैं। कहते हैं रख हौसला वो मंजर भी आएगा, प्यासे के पास चलकर समुंदर भी आएगा। अरे थक कर ना बैठो मंजिल के मुसाफिर, ये मंजिल भी मिलेगी और मंजिल मिलने का मजा भी आने वाला है। आइए तो देखते हैं आज हम लोग गुप्त वंश ना। तो गुप्त वंश की, गुप्त वंश ने, गुप्त वंश ने कहा गया 275 से 550 ईस्वी तक शासन किया गुप्त वंश में। वो इस वंश की स्थापना लगभग 275 ईसा पूर्व, ईसा पूर्व में हुई थी, ठीक है ना, ईस्वी में हुई थी। महाराज श्री गुप्त द्वारा की गई थी। किसके द्वारा? तो महाराज श्री गुप्त द्वारा की गई थी। इंपॉर्टेंट है। गुप्त वंश का प्रथम शक्तिशाली शासक चंद्रगुप्त द्वितीय था। कौन था? चंद्रगुप्त प्रथम था, द्वितीय नहीं, प्रथम था। तथा उसने था उसने उन कहा गया है 319 से लेकर 335 ईस्वी तक शासन किया। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, आप याद रखना कि 275 ईस्वी से लेकर 550 ईस्वी तक चला। 275 में श्री महाराज श्री गुप्त ने इसकी स्थापना गुप्त वंश की की और इसका जो शक्तिशाली शासक था वो चंद्रगुप्त प्रथम था, ठीक है ना, जो लगभग 319 से लेकर 335 तक शासन किया। चंद्रगुप्त प्रथम ने अपनी कहा गया अपनी महत्ता सूचित करने के लिए अपने पूर्वजों के विपरीत जाकर के महाधिराज की उपाधि धारण किया था। तो पूछा जाता है कि गुप्त वंश का ऐसा कौन सा शासक था जो महाधिराज की उपाधि धारण किया था सर्वप्रथम, तो आपके चंद्रगुप्त प्रथम था। ठीक है, आगे कहा गया है कि वाकाटक शासक प्रवरसेन प्रथम ने चार अश्व अश्वमेध यज्ञों का संपादन किया था। किसने किया था? तो वाकाटक शासक थे प्रवरसेन प्रथम ने। तो ठीक है, इनको याद रखना, प्रवरसेन प्रथम ने कितने चार अश्वगे अश्वमेध यज्ञों का संपादन किया था। कन्नौज को महोदया, ये याद रखना है, कन्नौज कभी कभी कन्नौज की जगह महोदया लिखकर आता है, कभी कभी महोदया श्री लिखकर आता है, आदि नामों से अभिव्यक्त किया गया है। ठीक है, याद रखिएगा। इतिहासकार कहा गया विसेंट स्मिथ ने अपनी रचना कहा गया अर्ली हिस्ट्री ऑफ इंडिया में समुद्रगुप्त की समुद्रगुप्त की वीरता एवं विजयों पर मुग्ध होकर उसे भारतीय नेपोलियन की संज्ञा दी। आपसे ये तो पूछा ही जाता है कि भारतीय नेपोलियन किसे कहा जाता है, आप बताएं। तो आप जानते हैं समुद्रगुप्त को कहा जाता है, लेकिन किसने कहा था ठीक है ना। तो आपको याद रखना है विसेंट स्मिथ ने कहा था कि इनकी कौन सी पुस्तक थी, ये भी अर्ली हिस्ट्री ऑफ इंडिया नामक पुस्तक में समुद्रगुप्त को भारतीय नेपोलियन के संज्ञा दी गई। इलाहाबाद का अशोक स्तंभ अभिलेख समुद्रगुप्त ने कहा गया समुद्रगुप्त के शासन के बारे में सूचना प्रदान करता है। तो समुद्रगुप्त के बारे में सूचना प्रदान करता है, ये भी याद रखना कि 335 से लेकर 375 ईस्वी तक की बात कही गई है। इलाहाबाद स्तंभ पर समुद्रगुप्त के संधि विग्राहिक और हरिसेन ने संस्कृत भाषा में प्रशंसात्मक वर्णन प्रस्तुत किया। इनकी प्रशंसा या प्रशंसात्मक वर्णन प्रस्तुत किया है, जिसे प्रयाग प्रशस्ति कहा जाता है। क्या कहा जाता है? प्रयाग प्रशस्ति। तो आपसे पूछा जा सकता है कि इलाहाबाद की जो प्रयाग प्रशस्ति है उसमें किसका वर्णन मिलता है, तो आप कहेंगे समुद्रगुप्त के संधि विग्रह का वर्णन मिलता है। ठीक है, हरिसेन ने किया। कहा गया चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य वो प्रथम गुप्त शासक था जिसने परम भागवत, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, परम भागवत की उपाधि धारण की थी। तो कौन था? चंद्रगुप्त द्वितीय था। ठीक है, चंद्रगुप्त प्रथम शक्तिशाली शासक था और चंद्रगुप्त द्वितीय सबसे पहले परम भागवत की उपाधि धारण की। कहा गया गुप्त सम्राट चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य को शक विजेता कहा जाता है। क्या कहा जाता है? शक विजेता कहा जाता है। कहा गया पश्चिम भारत के अंतिम शक राजा रुद्र सिंह थर्ड को चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य ने पांचवी सदी के प्रथम दशक में परास्त कर पश्चिमी भारत में शक सत्ता का उन्मूलन किया था। इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। कहा गया शकों को हराने के कारण चंद्रगुप्त विक्रमादित्य की एक अन्य उपाधि शकारी भी है। क्या है? शकारी भी है, याद रखिएगा। कहा गया चंद्रगुप्त ने इस उपलक्ष्य में चांदी के सिक्के भी चलवाए थे। किसके? चांदी के सिक्के भी चलवाए थे। कहा गया हूणों का पहला भारतीय आक्रमण गुप्त सम्राट स्कंद गुप्त के, किसके? गुप्त सम्राट स्कंद गुप्त के शासनकाल में हुआ तथा स्कंद गुप्त ने हाथों में बुरी तरह से परास्त हुआ। ठीक है, याद रखना। स्कंद गुप्त क्या हुआ था? हूणों का अगर पूछा जाए हूणों का आक्रमण सर्वप्रथम किसके शासनकाल में हुआ था? स्कंद गुप्त के शासनकाल में हुआ था तथा स्कंद गुप्त के हाथों से वे बुरी तरह से परास्त हुए थे। इसीलिए स्कंद गुप्त को पूछा जाता है कि हूणों को पराजित करने वाला पहला गुप्त शासक कौन था, तो स्कंद गुप्त थे। कौन थे? स्कंद गुप्त। बुरी तरह से हूणों को पराजित किया था। कहा गया गुप्त काल में बंगाल में ताम्रलिप्ति एक प्रमुख बंदरगाह था, जहां से उत्तर भारतीय व्यापार एवं साथ ही दक्षिण पूर्व एशिया, चीन, लंका, जावा, सुमात्रा आदि देशों के साथ व्यापार होता था। तो गुप्त काल में कहा था? बंगाल में ताम्रलिपि एक प्रमुख बंदरगाह हुआ करता था। ठीक है, आगे कहा गया गुप्त काल में गुजरात, बंगाल, दक्कन एवं तमिलनाडु वस्त्र उत्पादन के लिए प्रसिद्ध थे, पूछा जाता है। ठीक है, कहा गया धन्वंतरी चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य के नौ रत्नों में से एक थे। ये आयुर्वेद शास्त्र के प्रकांड पंडित थे। मोस्ट इंपॉर्टेंट है धन्वंतरी के बारे में। तो किसके शासनकाल में या किसके नौ रत्नों में से एक थे? तो आप कहेंगे चंद्रगुप्त विक्रमादित्य द्वितीय के या चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य के, ठीक है। चरक कनिष्क के राजवैद्य थे जिन्होंने चरक संहिता की रचना की थी। इंपॉर्टेंट है दोनों लोग, इनको भी याद रखना। कहा गया भा, भास्कराचार्य प्रख्यात खगोल खगोल एवं गणिती गणितज्ञ थे। कौन? भास्कराचार्य। तो आपसे पूछा जा सकता है भास भास्कराचार्य के बारे में, तो खगोलविद भी थे और गणितज्ञ भी थे, ठीक है ना। उन्होंने सिद्धांत शिरोमणि तथा लीलावती नामक ग्रंथों की रचना की। अगर आपसे पूछा जाए शिरोमणि की रचना और लीला लीलावती की रचना किसने की, तो इन दोनों की रचना किसने की, तो भास्कराचार्य जी ने किया था। इंपॉर्टेंट है। गुप्त काल में स्वर्ण मुद्रा को दीनार कहा जाता था। स्वर्ण मुद्रा जो सोने की मुद्रा हुआ करती थी उनको दीनार कहा जाता था। चीनी यात्री फायान के अनुसार लोग दैनिक क्रय विक्रय में कौड़ियों का प्रयोग करते थे। किसके? तो चीनी यात्री था कौन? फायान। तो किसके शासनकाल में आया था ये भी, या किस वंश में आया था ये भी पूछा जाता, तो गुप्त वंश में आया था, ठीक है, याद रखिएगा। सती प्रथा का प्रथम अभिलेखी साक्ष्य एरण से प्राप्त होता है। कहां से? एरण से प्राप्त होता है, हुआ है। एरण अभिलेख 510 ईस्वी का है, जिसमें कहा गया गोपराज नामक सेनापति की स्त्री के सती होने का उल्लेख दिया गया है। तो एरण से सती प्रथा का उल्लेख मिलता है। सती प्रथा का प्रथम अभिलेखी साक्ष्य कहाँ से मिलता है? तो एरण से प्राप्त होता है। एरण अभिलेख 510 ईस्वी का है और जिसमें गोपराज नामक सेनापति की स्त्री, ठीक है, सेनापति की स्त्री के सती होने का उल्लेख दिया गया है, ठीक है, याद रखिएगा। आगे कहा गया गुप्त संवत का प्रवर्तक चंद्रगुप्त प्रथम को माना जाता है। गुप्त संवत का प्रवर्तक चंद्रगुप्त प्रथम को माना जाता है। गुप्त संवत की तिथि तेरह तीन सौ उन्नीस ईस्वी है, याद रखना, यह भी पूछा जाता है। गुप्त वंश के शासक शासकों ने कहा गया मंदिरों एवं ब्राह्मणों को सबसे अधिक ग्राम अनुदान में दिए थे। किसको? मंदिरों को, मंदिरों में और ब्राह्मणों में, ठीक है। गुप्त काल में कला एवं साहित्य में हुई प्रगति के आधार पर इस काल को प्राचीन भारत का स्वर्ण युग कहा जाता है। किसको? गुप्त काल को। क्या कहा जाता है? प्राचीन भारत का स्वर्ण युग कहा जाता है। प्राचीन भारत में सिंचाई कर को कहा गया उदक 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 भाग अथवा कहा गया वितक भागम कहा जाता था। तो प्राचीन भारत में सिंचाई जो होती थी उसका जो कर लेने आते थे तो उसी को उदक भाग अथवा विदक विदक भागम कहा जाता था। कहा गया गुप्त एवं गुप्तोत्तर काल में रेशम के लिए कौशेय शब्द का, कौन से?
कौशेय शब्द का प्रयोग होता था, इंपॉर्टेंट है गुप्त काल और गुप्तोत्तर काल में, ठीक है। तीसरी शताब्दी में वारंगल लोहे के यंत्रों या उपकरणों हेतु प्रसिद्ध था, तो कौन सा? वारंगल क्षेत्र, ठीक है ना, याद रखना। कहा गया तोरमाण भारत पर दूसरे हूण आक्रमण का नेता था। जो आपका तोरमाण था वो भारत पर दूसरे हूणों का आक्रमण का नेता हुआ करता था। शतरंज का खेल भारत में गुप्त काल के दौरान उद्भूत हुआ, जहां से इसे कहा गया चतुरंग के नाम से भी जाना जाता था। कौन सा? चतुरंग, जो शतरंज, क्योंकि बड़ी चतुराई से शतरंज में खेलना पड़ता है ना, नहीं तो रानी राजा कब किसकी तरफ चले जाए पता ही नहीं चलता है ना। आइए, भारत से यह ईरान एवं कहा गया तत्पश्चात यूरोप में पहुंचा था, ठीक है। भारत से ही यह ईरान एवं तत्पश्चात यूरोप में गया था शतरंज, ठीक है। शतरंज या इसी को चतुरंग कहा जाता है। कहा गया महर्षि कपिल ने सांख्य दर्शन का प्रतिपादन किया था, इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा गया है। महर्षि पतंजलि को योग दर्शन का संस्थापक या आचार्य माना जाता है, ये भी इंपॉर्टेंट है। कहा गया न्याय दर्शन का प्रवर्तन गौतम, प्रवर्तन गौतम ने किया, जिन्होंने कहा गया अक्षपाद भी कहा जाता है, ठीक है, याद रखें। ऐतिहासिक इमारतें, मंदिर व स्थिति, जैसे अजंता एवं एलोरा की गुफाएं कहाँ हैं? औरंगाबाद महाराष्ट्र में। कहा गया शांति निकेतन आपका वीरभूमि पश्चिम बंगाल में। एलिफेंटा की गुफाएं मुंबई महाराष्ट्र में। महाबलीपुरम मंदिर कहाँ है? तो मामल्लपुरम कांची कांचीपुरम तमिलनाडु में। सांची का स्तूप कहाँ है? मध्य प्रदेश रायसेन में। लिंगराज का मंदिर खूब पूछा जाता है भुवनेश्वर के उड़ीसा में। सूर्य मंदिर या काला पैगोड़ मंदिर पूछा जाता है तो आप कहेंगे कोणार्क का, कोणार्क में आपका उड़ीसा में। दक्षिणेश्वर काली मंदिर कलकत्ता में, बहुत ही मान्यता है इस मंदिर की, सभी मंदिरों के हैं, लेकिन इसके बारे में मैं जान रही हूँ तो बता रही हूँ। कलकत्ता में है आपका, कोलकाता में, पश्चिम बंगाल। सोमनाथ मंदिर आपका गिर सोमनाथ गुजरात में है। कैलाश मंदिर आपका एलोरा महाराष्ट्र में है, ठीक है। कहा गया त्र्यंबकेश्वर मंदिर आपका नासिक महाराष्ट्र में है। महाबलेश्वरम आपका महाराष्ट्र में है। कहा गया दिलवाड़ा जैन मंदिर माउंट आबू राजस्थान में है। ब्रह्मा मंदिर आपका पुष्कर राजस्थान में है, पुष्कर मेला भी यहाँ पर लगता है, ठीक है ना। कहा गया होयसलेश्वर मंदिर, होयसलेश्वर मंदिर आपका हेलीविड कर्नाटक में है। रामेश्वरम मंदिर आपका तमिलनाडु में है। कहा गया मीनाक्षी मंदिर खूब पूछा जाता है मदुरई तमिलनाडु में है। बृहदेश्वर मंदिर तंजावुर आपका तमिलनाडु में है। नटराज मंदिर आपका चिदम्बरम तमिलनाडु में है। कहा गया वेंकटेश्वर मंदिर तिरुपति आंध्र प्रदेश में है। कहा गया जगन्नाथ मंदिर आपका पुरी उड़ीसा में है। और वैष्णो देवी मंदिर मोस्ट इंपॉर्टेंट है, खूब मान्यता है, बहुत से लोग जाते हैं हमारे भारत से, जम्मू कश्मीर में है। खजुराहो मंदिर आपका कहाँ है? छतरपुर मध्य प्रदेश में है। तो यहाँ से प्रश्न अक्सर बनते हैं, तो ये स्लाइड तो आपको याद ही कर लेनी पूरी तरह से, चाहे आप UPSSSC PET का दे रहे हैं, UPSSSC पेट का एग्जाम दे रहे हैं या कोई अदर एग्जाम दे रहे हैं, अक्सर यहाँ से पूछा ही पूछा जाता है, ठीक है। आइए आगे बढ़ते हैं आप सभी के बीच में। अब शायद प्रश्नोत्तरी लगी है। हम्म, कहा गया गुप्त वंश ने अवध में शासन किया, तो कब से कब तक शासन किया ये पूछा गया है। तो हमने कहा 325 से लेकर 375 ईसा पूर्व तक शासन किया था। किया था क्या? अरे नहीं भाई, आप कहेंगे 319 से लेकर गुप्त वंश ने कब शासन किया? आप कहेंगे 319 से लेकर 500 ईस्वी तक शासन किया था लगभग। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ने, भारत का नेपोलियन किसे कहा गया और किसने कहा और किस पुस्तक में कहा, कमेंट बॉक्स में बताएं। हम कहेंगे चंद्रगुप्त मौर्य को कहा गया कि समुद्रगुप्त को कहा गया, तो किसको कहा गया? आप कहेंगे समुद्रगुप्त को कहा गया। किसको कहा गया? समुद्रगुप्त को कहा गया, ठीक है, याद रखिएगा। अगला है, निम्नलिखित में से किस गुप्त राजा का एक अन्य नाम देवगुप्त था? समुद्रगुप्त को, कुमार गुप्त को, चंद्रगुप्त को, जल्दी से बताएं, जल्दी से बताएं किसका नाम देवगुप्त था। तो आप कहेंगे चंद्रगुप्त द्वितीय ने अपना नाम रखवाया था। किसने? चंद्रगुप्त द्वितीय का नाम देवगुप्त भी था, याद रखना। आगे आगे का प्रथम गुप्त शासक जिसने परम भागवत की उपाधि धारण की, किया था वह था चंद्रगुप्त प्रथम, चंद्रगुप्त द्वितीय, समुद्रगुप्त, श्रीगुप्त, है ना। श्रीगुप्त ने कोई उपाधि नहीं, और चंद्रगुप्त प्रथम महाराज धीराज की, और परम गुप्त, अरे परम भागवत की उपाधि किसने ली थी? तो आप कहेंगे परम भागवत की उपाधि आपकी किसने ली थी? समुद्रगुप्त ने ली थी, ठीक है ना, समुद्रगुप्त ने ली थी, ठीक है ना। चंद्रगुप्त द्वितीय नहीं, नहीं, समुद्रगुप्त के द्वारा ली गई थी परम भागवत की उपाधि। आगे बढ़ते हैं, ली गई थी कि नहीं ली गई थी, आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में भी बात बताते रहे, ठीक है। कहा गया इलाहाबाद का अशोक स्तंभ किसके शासन के बारे में सूचना प्रदान करता है? समुद्रगुप्त मौर्य के बारे में, समुद्रगुप्त द्वितीय के बारे में, चंद्रगुप्त प्रथम के बारे में, समुद्रगुप्त के बारे में। जल्दी से बताएं, इलाहाबाद इस, जो है इलाहाबाद का अशोक स्तंभ किसके बारे में जानकारी देता है? तो आप कहेंगे समुद्रगुप्त के बारे में। किसके बारे में? हमने पीछे थ्योरी में पढ़ा रखा है, आप थ्योरी देखेंगे वहां पर पूरी बात मैंने आपको बता रखी है, ठीक है। आगे बढ़िए, आज बहुत ज्यादा क्वेश्चन नहीं मैंने रखे हैं। का प्रयाग प्रशस्ति किसके सैन्य अभियान के बारे में जानकारी देती है? समुद्रगुप्त के बारे में, द्वितीय के बारे में, समुद्रगुप्त के बारे में, चंद्रगुप्त द्वितीय, चंद्रगुप्त, कुमारगुप्त, बताएं जल्दी से कि किसके बारे में प्रयाग प्रशस्ति अभियान, सैन्य अभियान के बारे में जानकारी देती। तो समुद्रगुप्त के बारे में। किसके बारे में? समुद्रगुप्त के बारे में।
आगे बढ़ते हैं। कहा गया समुद्रगुप्त के प्रयाग प्रशस्ति में कोसल के शासक का क्या नाम था, बताएं। तो आप कहेंगे महेंद्र नाम था, मैंने बता भी रखा है, महेंद्र नाम था। क्या नाम था? महेंद्र नाम था। तो समुद्रगुप्त के समय प्रयाग प्रशस्ति में कोसल के शासक का क्या नाम था, ऐसे भी प्रश्न आपसे पूछे गए हैं, तो आप क्या कहें, महेंद्र नाम था। कहा गया समुद्रगुप्त के प्रयाग प्रशस्ति वाले स्तंभ पर निम्नलिखित से किसका लेख मिलता है? जहांगीर का, औरंगजेब का, शाहजहां का, दारा शिकोह का। बताओ भाई, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। कहा गया प्रयाग प्रशस्ति समुद्रगुप्त के विषय में जानकारी का एक महत्वपूर्ण स्रोत है। इसकी रचना हरिसेन के सचिव ने की थी, हरिसेन ने की थी, है ना। और कहा जाता है यहाँ पर कौशाम्बी में खुदवाया गया था। अकबर ने इसे कौशाम्बी से मंगवाकर इलाहाबाद में, तो किसका मिलता है? अकबर ने इसे कौशाम्बी से लेकर इलाहाबाद के किले में स्थापित करवाया था। इस पर जहांगीर का एक लेख, रानी का अभिलेख, रानी का अभिलेख एवं अशोक द्वारा कौशाम्बी के महापात्रों को संघ संघ वेद रोकने के लिए निर्देश भी किया गया था। तो किसका मिलता है? जहांगीर का मिलता है। किसका? जहांगीर का। इंपॉर्टेंट है, याद रखना। कहा गया प्रतिक्रिया, पृथ्व्या प्रथम वीर, प्रथम वीर उपाधि ली थी समुद्रगुप्त ने, अमोघ वर्ष ने, राजेंद्र प्रथा प्रथम ने या गौतमी पुत्र शातकर्णी ने? जल्दी से बताएं। कहा गया पृथ्व्या, पृथ्व्या उपाधि किसने ली थी? तो समुद्रगुप्त लेंगे भाई साहब। किसने ली थी? समुद्रगुप्त ने। इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। आगे बढ़ते हैं, अरे इनको मिलान कर लेना है, शायद ये लास्ट क्वेश्चन भी है। आइए, कहा गया धनंजय, तो धनंजय कहाँ के थे? तो कहा कुस्तलपुर के थे। नीलराज कहा गया अवमुक्त, ठीक है। उग्रसेन, उग्रसेन कहाँ के थे? तो आप कहेंगे पलवक पालकक्का के थे। और विष्णु गोप कहाँ के थे? कांची के थे। वैसे ये आपके प्रश्न नहीं है क्योंकि ये यूपी पीसीएस का प्रश्न है, ठीक है ना, आप में रखा गया है लेकिन ये यहाँ का प्रश्न नहीं है, तो आप इसे मिला सकते हैं। कहा गया दक्षिण भारत के समुद्रगुप्त के समकालीन नरेश कौन कौन से थे? तो समुद्रगुप्त के समकालीन नरेश, उनके राज्य के नाम बताए गए। तो जैसे समुद्रगुप्त दक्षिण भारत में, तो धनंजय, तो आप कहेंगे कहाँ के थे? तो कुस्त कुस्तलपुर के थे। नीलराज आपके अवमुक्त के थे। उग्रसेन आपके पाल कक्का के थे ना, और विष्णु गोप आपके कांची के थे। तो ऑप्शन मिला लीजिएगा, है ना, तीसरा सी ऑप्शन बिल्कुल सही ऑप्शन है। तो ये है आपके गुप्त वंश के समुद्रगुप्त और आपके चंद्रगुप्त ना, जो आपसे पूछा गया है वो आपको बता दिया गया है थ्योरी के माध्यम से भी और क्वेश्चन आंसर के माध्यम से भी। आप सभी लोग रिवीजन जरूर करते रहें ज्यादा से ज्यादा, वहीं से क्वेश्चन उठकर आता है आप सभी के बीच में, क्योंकि इसमें बहुत ज्यादा क्वेश्चन थे, है ना, और सारे क्वेश्चन आपको एक साथ नहीं कराए जा सकते थे।
बाद में हम आप सभी लोगों को रिवीजन कराएंगे, जब आएगा आप सभी लोगों का पेपर तो उतने समय सारे वीडियो आपको एक बार क्वेश्चन आंसर के माध्यम से रिवीजन जरूर कराया जाएगा। आज की क्लास यहीं तक रखते हैं, मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत।